आज हम आप सभी के बीच एक बार फिर बात करना चाहेंगे तनुजा वो एक्टरिस है जिन्होंने अपने जमाने में ऐसी पहचान बनाई थी जिसे कोई नहीं भोल सकता आज तनुजा भरे ही अपने जिन्दगे में अकेली हो बेटी तनीशा है जो उनका खयार रखती है गौर हो कि बहुत छोटी थी काजोल और तनीशा जब तनुजा ने अपने पती से सोमू खर्जी से दूरी बना ली थी और वो अलग हे रहने लगी थी काजोल ने अपनी मा को ले कर कहा था जब मैं आपके साथ हूँ ऐसा लगता है मैं पूरे आर्मी के साथ खड़ी हूँ आप एक वारियर है, एक बहुत अच्छी पत्नी रही, एक बहुत अच्छी मा रही, एक बहुत अच्छी बेहन और एक बहुत अच्छी महिला है, एक बहुत अच्छी इंसान और बहुत खोपसुरत आत्मा है, आपके लिए मेरा प्यार कभी कम नहीं होगा काजोल ने अपनी मा के लिए लिखा था कि पूरी जिन्दगी एक मा का जितना ओतार मैंने कभी नहीं देखा उतने सारे ओतार मैंने आप में देखें एक मा के सारे ओतार मैंने आप में देखें है आपको बताना शाहिंगे हमारी इस खास रिपोर्ट में कि इस वक्त आपको शैद जानकारी ना हो लेकिन तनुजा जो है बहुत जादा अपनी बेटियों के करीब रही है और इसलिए तनुजा अपनी बेटियों के साथ जादा अच्छी बॉन शेयर करती आई है और पती की गुज़रने पर भी तनुजा को संभालने वाली उनकी बेटिया ही थी जिसकी वजह से तनुजा अपनी बेटी काजोल की जादा करीब रही है तनुजा की सरचरी भी हुई थी कुछ टाइम पहले जिसके बाद वो काफी बदल गई थी काजोल ने कहा था कि मेरी मा मेरे लिए infinity है मैं उन्हें कभी नहीं भूल सकती वो मेरे साथ हर दम रहती है वो मेरे साथ ना रहकर भी मेरे साथ रहती है अगर आज मैं बहुत अच्छी मा हूँ तो सिर्फ और सिर्फ अपनी मा की वजह से और मैं पूरी तरह से अपनी मा को फॉलो करती आ रही है नेक्ष्ट नाइन यूजरूम से प्रिप्ति की रिपोर्ट